हेलो एब्रिवान वेलकम बैक टू माई चैनल दोस्तो आज मैं एक और नई वीडियो लेके आई हूँ वीडियो को शुरू करने से पहले मेरी गॉंफ्रेना के फ्लार्स की ब्लूमिंग देखिए दोस्तो किस तरह से गॉंफ्रेना के फ्लार्स इतनी अच्छी तरह से ब्लूम तो चलिए दोस्तो आज की वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तो आज मैं बात करने वाली हूँ पैडिलेंथस या डेविल्स बैक बॉन प्लांट के बारे में आप देख सकते हैं मेरे पास तीन वेराइटीज के पैडिलेंथस है बहुत ही खुबसूरत है यह प्लांट दोस्तो यह देखिए यह मेरे ग्रीन कलर के पैडिलेंथस ग्रीन वेराइटी के यह देखने में बहुत खुबसूरत है इनकी पतिया ऐसे ग्रीन होती है और यह देखने में बहुत सुन्दर लगती है और यह बेरिगेटेड वाली मे तो ग्रीन कलर के यह वह देखने में बहुत कुपसूरत लगते हैं कि मैदे पास यह दूसरा पेडी लेंथस भी है आप देख सकते हैं यह फिश बॉन जैसे इनके लीव्स इतने खुपसूरत है यह प्लांट दोस्तो पेडिलेंथस एक summer plant है और ये summer में बहुत अच्छी तरह से grow करती है इसलिए जब भी आप पेडिलेंथस को grow करें आप इसकी cutting summer season में ही लगाए ये cutting से बहुत easily grow हो जाती है इसकी छोटी से छोटी cutting से भी आप इसे लगा सकते है winter में इसकी growth जो है वो रुख जाती है या ये plant dormancy में चली जाती है और इनकी पत्तिया जहर जाती है दोस्तो लेकिन summer आते आते ये फिर से हरी भरी हो जाती है और इनके leaves फिर से आ जाते हैं आईए दोस्तो अभी बात करते हैं इसके soil के बारे में इसे आप normal garden soil, vermicompost या कोई साभी compost मिलाके आप इसमें दे दे लगा ले ये बहुत easily grow हो जाएंगी और आपको इसका जो soil है ये moist रखना है आपको dry बिल्कुल नहीं करना है नहीं तो इनकी पत्तिया जहर जाएंगी ये एक summer plant है इसलिए इसे आप maximum 6-8 घंटे की ढूप में रखे पैडिलेंथस का जो मिट्टी है दोस्तो वो well run होना चाहिए और इसे आप मिट्टी के गमले में ही लगाए ये मिट्टी के गमले में जादा अच्छे से ग्रो करती है पैडिलेंथस के पोधों को आप अपने गार्डन में जरूर एट करें दोस्तो यूँ तो पैडिलेंथस को जादा केर की जरूरत नहीं है मगर कभी कभी इन पोधों में मिली बक्स लग जाते हैं दोस्तो इसके लिए आपको नीम ओयल का चिरकाव बीच बीच में करते रहना है तो आज की वीडियो में बस इतना ही आशा करती हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छे लगी होगी मैरे चैनल को लाइक शेर और सब्स्राइब करना ना भूले तब तक के लिए कीप गार्डिनिंग एं थैंक यू